बाजार भी तीन दिनों से तो अच्छे मूड में थे, आज हल्की गिरावट है पर निचले स्तरों से रिकवरी भी इस समय आती हुई दिख रही है। वही बात है सर, लगा कि शायद फॉरेन मिनिस्टर्स अगर Russia Ukraine के मिल रहे हैं तो कुछ ना कुछ तो निकल कर आएगा, पर यहाँ पर भी कुछ बात नहीं बनी। इनफैक्ट जो डेवलपमेंट्स आए हैं खुशी वाले तो नहीं थे। बिल्कुल
बिल्कुल दीपा, सही बात है कि जो डेवलपमेंट हुए उनमें कोई ऐसी खास अच्छी बात निकल कर नहीं आई, लेकिन ऐसी अच्छी बात एक ही बार की मीटिंग में निकल कर आएगी ये उम्मीद भी नहीं है।
ये भी नहीं। हाँ
बेसिकली दोनों विदेश मंत्रियों का काम तो ये है कि दोनों राष्ट्रपति के बीच में बातचीत बनाने के लिए एक प्लेटफॉर्म तैयार करे, क्योंकि उन दोनों से अगर समझौता हो जाता, इतना आसान काम होता तो लड़ने की नौबत ही नहीं आती।
जी, एब्सोल्युटली हम्म करेक्ट सर,
करेक्ट। ये तो कहीं कहीं इस लेवल पर जाकर पहुँचा है कि जहाँ पर आप एक दूसरे से सहमत नहीं है तभी तो युद्ध हुआ है, और इस लेवल तक हुआ है, दो हफ्तों तक चल रहा है।
हम्म
सो मुझे कोई ऐसी खास उम्मीद नहीं थी कि विदेश मंत्री दोनों मिलकर कोई समझौता निकाल लेंगे, कहीं सहमत हो जाएँगे। लेकिन हाँ, बातचीत करने के लिए जो बेस बनना चाहिए, जिन चीजों पर आ, आप दोनों एक साथ मिले, वो अभी तक ठीक नहीं होता दिख रहा है।
ठीक नहीं है बिल्कुल जी।
और इस मामले में दो चीजें हैं। एक, Ukraine की तरफ से जो बात आ रही है वो उनकी जगह एकदम सही है कि अगर आप वाकई में बातचीत करना चाहते हैं तो कम से कम 24 घंटे के लिए तो युद्ध रोकिए, ठीक है, और एक बार लोगों तक मदद पहुँचने दें और जिनको बाहर निकलना है निकलने दें, जो खा जो आम आदमी तक जो भी राशन और दवाएँ पहुंचनी चाहिए वो तो होना चाहिए, तो वो उनकी मांग जायज है, तो वो मांग रूस मानने को तैयार नहीं।
एग्जैक्टली हम्म एग्जैक्टली हम्म
दूसरी तरफ रूस अपना दबाव और बढ़ा रहा है।
करेक्ट सर
एक्चुअली कल की मीटिंग में एक जो इंटरेस्टिंग चीज दिखी है वो ये कि रूस को ये समझ में आ रहा है कि मैं अपर हैंड पर हूं, और वो अपर हैंड कैसे दिखाने की कोशिश कर रहा है कि सीज फायर की बात तो मानी नहीं, उसके ऊपर से कह दिया कि आपके पास वो जैविक हथियार है, बायोलॉजिकल वेपन्स, जिनसे मतलब पूरी दुनिया को डर लगता है, जिसको कोरोना का भी जन्म कई लोग उसी से मानते हैं, पता नहीं सही गलत भगवान जाने, लेकिन वो दबाव बनाने की कोशिश कर रहा है।
हम्म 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 बायोलॉजिकल वेपन्स है बिल्कुल। हम्म जी।
और उस दबाव के सामने दूसरे पश्चिमी देश रूस के खिलाफ ना हो, इसके लिए उन्होंने एक स्टेटमेंट और दे दिया कि हमारी ऑयल एंड गैस सप्लाई बराबर चल रही
हम्म हाँ <laughs> Ukraine के थ्रू ही चल रही है,
है Ukraine के थ्रू चले। अब Ukraine को वाकई में दबाव बनाना है पश्चिम देशों पर तो वो एक ही काम कर सकता है कि मैं बंद कर दूँगा, मेरे यहां से नहीं जाने दूँगा, तो ही पश्चिम देश लाइन पे आएँगे, नहीं तो इसका कोई सपोर्ट करने वाला नहीं है।
बंद कर दो, हम्म यस बिल्कुल एग्जैक्टली
I don't know उन्होंने आखिरी शस्त्र अपना यही रखा हो भगवान जाने कि भाई ठीक है हम बर्बाद होने फिर सभी हो जाओ या जितना नुकसान पहुँच सके।
सभी हो
तो इस, इस कल के पूरे डेवलपमेंट में रूस का रवैया थोड़ा सा अड़ियल भी दिखा है, थोड़ा कूटनीतिक भी दिखा है, और उससे ये लगता है कि अभी फिर सॉल्यूशन होने में थोड़ा और वक्त लगेगा। इसका मतलब ये कि रूस है ना वो बर्बाद करके मिटा के घुटनों पर ला के उसके बाद ही वो मतलब जो अपनी बातें मनवाना चाहता है वो मनवाना चाहता है।
वो मनवाएगा
और चूंकि सारे वेस्टर्न देशों का अपना अपना इकोनॉमिकल इंटरेस्ट है कि रूस से हमें सब कुछ मिलता रहे जो मिल रहा है, तेल ना रुके, गैस ना रुके, खाने पीने का गेहूँ वगैरह जो भी इंपोर्ट होते हैं वो ना रुके, तो इसलिए उनकी मजबूरी है, उसकी मजबूरी रूस अच्छे से समझ रहा है।
जी।
बोले कि मैं तुम्हें देता रहूँगा, तुम शांति से वहीं बैठो जहां बैठो, मुँह से जो बोलना है बोलो, इधर आना मत, है ना।
हम्म ये क्लियर है।
हाँ, तो बाकी तुम्हें तो ये, ये इस हिसाब से थोड़ा वक्त लगेगा।
कोई और इसका कोई सॉल्यूशन नहीं है, वक्त के साथ ही चीजें खत्म होगी।
कोई सोल्यूशन नहीं है।
अच्छी चीज कल एक और हुई है जो ग्लोबल मार्केट से, वो ये कि कच्चा तेल 115 डॉलर से 109 डॉलर के आसपास आया है।
जी सर। यस सर।
तो हमारे लिए ज्यादा इंपॉर्टेंट संकेत कच्चे तेल से है, और चूंकि कच्चे तेल की सप्लाई में डर कम हो गया कि ये खत्म हो सकती है या कम हो सकती है, ये बड़ा पॉजिटिव फैक्टर हमारे बाजारों के लिए कि 115 डॉलर से 109 डॉलर आया, और उसमें भी ये कि कच्चा तेल बढ़ भी इसी डर से रहा था।
यस। जी। जी।
140 डॉलर आप पहुंचे इसलिए कि कहीं Russia की तरफ से सप्लाई बंद हो गई तो कम हो गई, तो जब Russia ने कल खुद ही साफ कर दिया तो मुझे लगता है ये एक बड़ी रिलीफ की बात है। तो कल के पूरे ये Russia यूक्रेन के डेवलपमेंट में सबसे पॉजिटिव चीज ये है कि उन्होंने कहा सप्लाई कम नहीं करेंगे और कच्चे तेल के दाम घटे, वो हमारे लिए भी दुनिया भर की इकोनॉमी के लिए अच्छी खबर है। दूसरी तरफ बात जल्दी बनेगी, युद्ध जल्दी खत्म हो जाएगा, उसके आसार थोड़े और टलते नजर आ रहे हैं, वो निगेटिव है। एक अच्छा निगेटिव, एक अच्छा पॉजिटिव, ये कल के तो दोनों बराबर बैलेंस वाला मामला है।
बराबर बैलेंस
हमें खाली एक ही चीज करनी है दीप, कच्चे तेल को देखना है।
हम्म। दिल रखना है।
कच्चा तेल बढ़ेगा हमारे मार्केट घटेंगे, कच्चा तेल घटेगा हमारे मार्केट बढ़ेंगे।
ये क्लियर है आज।
ये एकदम क्लियर कट ट्रेंड, जब तक कि इसमें कोई दूसरा बदलाव ना हो, आप ये मान के चलिए।
कच्चा तेल।
यही हाँ, हमारे market one on one correlation पे चलेंगे कच्चे तेल के साथ अगले कुछ समय तक, कुछ दिनों तक।
कच्चे तेल के साथ। ठीक है। हम्म। कुछ दिनों तक। ठीक है।